टाइप ट्वेल्व, जब क्रमागत संख्याओं का योग दिया हो, जब क्रमागत संख्याओं का योग दिया हो तब बड़ी संख्या या छोटी संख्या ज्ञात करना। देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन। पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पाँच क्रमागत संख्याओं का योग साठ है तो सबसे बड़ी संख्या होगी। इसका कॉन्सेप्ट पहले समझते हैं कैसे करते हैं। पाँच कितनी क्रमागत संख्याएं हैं? पाँच हैं। कितनी है दोस्तों? पाँच हैं, और उनका योग कितना है? साठ है। तो हमें क्या करना है? सबसे बड़ी संख्या बतानी है। तो देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि जो योग दिया है उसमें जो संख्याएं दी हैं, कितनी संख्याएं? पांच संख्याएं, उनका डिवाइड लगा लेंगे। जब पाँच का डिवाइड साठ में लगाएंगे तो कितनी बार जाएगा? बारह बार जाएगा। इस संख्या को मध्य में रखते हैं क्योंकि ये हमें जब पाँच का डिवाइड लगाया तो हमें ये बीच वाली संख्या ज्ञात हो गई। अब पाँच कितनी क्रमागत संख्याएं? पाँच हैं, तो दो तो इसके आगे होंगी और दो इसके पीछे होंगी, तो बारह और क्रमागत हैं तो एक तेरह और चौदह और इसके पीछे ग्यारह और दस। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन में पूछा क्या है? सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी कौन सी संख्या होगी? चौदह। कितनी होगी दोस्तों? चौदह। अगर आप इसको चेक करना चाहते हो तो इन संख्याओं का योग साठ आना चाहिए। देखते हैं दोस्तों आता है कि नहीं। चार तीन सात आठ नौ दस, दस की जीरो हासिल एक, एक दो तीन चार पाँच छः, तो कितना आया दोस्तों योग? साठ। तो इस प्रकार हमने चेक भी कर ली। देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो। देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो पढ़ते हैं दोस्तों। तीन क्रमागत सम, तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग अड़तालीस है, तो सबसे बड़ी सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं। योग कितना है? अड़तालीस, और संख्याएं कितनी है? तीन। अब तीन का डिवाइड लगाएंगे तो हमें मध्य वाली जो संख्या है वो प्राप्त हो जाएगी। तीन का भाग लगाते हैं, तीन एकन तीन और थ्री सिक्स या एट्टी, यानी सोलह। जो सोलह संख्या हमें प्राप्त हुई है वो मध्य वाली संख्या प्राप्त हो गई। जो सोलह प्राप्त हुई संख्या वो मध्य वाली संख्या प्राप्त हुई। अब संख्याएं कितनी है? तीन, तो एक इससे आगे और एक इससे पीछे, लेकिन सम संख्याएं होनी चाहिए। क्या कौन सी सम? अब सम संख्याएं हैं तो इसमें अगर दो जोड़ देंगे तो अठारह मिलेगी अगली सम संख्या, और दो कम कर देंगे तो चौदह मिलेगी संख्या। तो पूछा क्या है? सबसे छोटी और सबसे बड़ी।
छोटी हो गई चौदह और बड़ी हो गई अठारह। तो ये दोनों हमारे आंसर हैं। अगर आपको इसे चेक करना है कि संख्याएँ सही हैं या गलत हैं तो इन सभी संख्याओं को ऐड कर लो तो उनका जो योग है वो अड़तालीस आना चाहिए। देखते हैं दोस्तों, चार और छः दस, दस और आठ अठारह, अठारह की आठ हासिल एक, एक और दो तीन चार, अड़तालीस। तो इस प्रकार हमने चेक भी कर लिया। देखते हैं दोस्तों next question, question number three. पांच क्रमागत विषम, जो पांच क्रमागत संख्याएं हैं वो विषम है, विषम संख्याओं का योग कितना है? पैंतालीस है। तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं इसको। पैंतालीस में पाँच का डिवाइड देते हैं तो कितने बार जाएगा? नौ बार जाएगा। तो जो नौ संख्या मिली हमें वो सेंटर में है, यानी बीच की मध्य की मिली हमें। अब एक तो हमें मिल गई, अब पाँच में तो बची चार, तो दो तो इसके आगे होंगी और दो पीछे होंगी, लेकिन विषम संख्याएं ज्ञात करनी है। तो विषम संख्या ज्ञात करेंगे तो नौ के बाद विषम संख्या कितनी आएगी? ग्यारह, और ग्यारह के बाद कितनी आएगी? तेरह। तो सबसे बड़ी पूछी तो सबसे बड़ी तो यही हो गई तेरह, लेकिन आप चेक करने के लिए पीछे वाले भी आप ज्ञात कर सकते हो, सात और इससे पहले पाँच। अगर इन सब का योग निकालेंगे तो कितना आएगा? पैंतालीस आएगा। तो इस प्रकार हम इन क्वेश्चनों को कितने कम समय में कर सकते हैं। देखते हैं दोस्तों next question, question number four. चार क्रमागत संख्याओं का योग पचास है। चार क्रमागत संख्याओं का योग कितना है? पचास है। तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों देखते हैं कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को। चार क्रमागत संख्याओं का योग कितना है? पचास। संख्याएं कितनी है? चार। तो चार का डिवाइड लगाएंगे तो चार एकन चार, चार दूनी आठ, पॉइंट लगाओ जीरो बढ़ाओ, चार पंजे बीस। देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं। ये कितना आया दोस्तों? बारह पॉइंट पाँच। लेकिन हमारी संख्याएं कितनी है? चार, वो भी क्रमागत हैं। क्रमागत संख्याओं का मतलब ये है जैसे एक दो तीन चार, जो क्रमागत सभी संख्याएं क्रम से आ रही हैं। तो देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं। तो अब देखते हैं जो बारह के बाद जो संख्या आएगी, दो तो बारह के साढ़े बारह के आगे होंगी और दो पीछे होंगी।
ठीक है दोस्तों, देखते हैं कैसे। साढ़े बारह के बाद अब तेरह आएगी, यहाँ चौदह, तो इससे पहले बारह होगी और ग्यारह। तो इसमें पूछा क्या है दोस्तों, सबसे छोटी संख्या। तो सबसे छोटी संख्या कितनी होगी दोस्तों, ग्यारह होगी। इस प्रकार के क्वेश्चनों को आपको ऐसे ही हल करना है, क्योंकि इस, इससे तो हम केवल इतना पता लगाएंगे कि इससे दो आगे, इससे दो पीछे और इससे दो आगे जो संख्याएं दे रखी हैं वो ज्ञात कर लेंगे। अगर सबसे बड़ी पूछी होती तो चौदह आती। देखते हैं दोस्तों next question, question number five. देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं ये क्वेश्चन। इसमें क्या पूछा है, छह क्रमागत सम संख्याओं का योग बयालीस है, तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं। जो योग दे रखा है पहले वो लिखते हैं बयालीस और उनमें जो संख्या है, जितनी संख्या है उसका डिवाइड लगाते हैं। छः का डिवाइड लगाएंगे तो सात बार जाएगा। देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन को। जब सात है और छः संख्या है तो इसका मतलब ये है कि तीन सात के पीछे होंगी और तीन आगे होंगी। इस वाले सात को हम छोड़ देते हैं। अब देखते हैं, क्योंकि हमें छः सम क्रमांगत, ये क्या है, विषम है, हमें चाहिए सम, तो ये सेंटर वाली तो निकली। अब इस सेंटर के तीन पीछे और तीन आगे जो सम संख्या होंगी वो सम संख्याएं लेंगे। देखते हैं सात के बाद सम संख्या आठ आएगी, आठ के बाद दस आएगी, दस के बाद बारह। अब हमने आगे क्यों निकाली, क्योंकि सबसे बड़ी है, हम ज़्यादा नहीं निकालेंगे। देखते हैं दोस्तों आंसर कितना आया, ट्वेल्व आया। इसका आंसर कितना आया दोस्तों, ट्वेल्व, क्योंकि सबसे बड़ी संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट। इसमें देखते हैं दोस्तों कैसे करते हैं इसको। चार क्रमागत विषम, जो चार संख्याएं हैं वो विषम संख्याओं का योग कितना है, छप्पन हो, तो सबसे बड़ी और सबसे छोटी। देखते हैं दोस्तों कैसे निकालते हैं। छप्पन में चार का डिवाइड देंगे तो चौदह बार जाएगा। अब चौदह, ये विषम, चौदह जो निकला वो सम संख्या निकली, लेकिन हमें निकालनी क्या है, विषम। तो चौदह के दो तो पीछे होंगी और दो आगे संख्याएं होंगी, दो पीछे होंगी, दो आगे संख्याएं होंगी। अब देखते हैं दोस्तों चौदह के बाद जो विषम संख्या है वो पंद्रह है, फिर पंद्रह के बाद सत्रह, तो सत्रह सबसे बड़ी, सत्रह क्या है दोस्तों, सबसे बड़ी संख्या है। और चौदह के बाद जो विषम संख्या है वो तेरह और इसके बाद ग्यारह, तो ये सबसे छोटी। तो दोनों हमारे पास आंसर मिल गए हमें दोनों। तो इस प्रकार दोस्तों देखते हैं, आप प्रैक्टिस कीजिए, आप कम से कम समय में निकाल सकते हैं। हमने आपको बताया है इसलिए समय ज़्यादा लग रहा है और प्रूफ करके भी दिखाया है। आप जो क्वेश्चन पूछा जाए उतना ही निकालिए। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट्स ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।